इस welcome back to RSR finance. दोस्तों अगेन आप लोगों के लिए अच्छी सी क्रेडिट कार्ड लेके आ चुके हैं जिसमें कोई income proof आपको यहाँ पर देने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। ज्वाइनिंग फीस भी बिल्कुल फ्री है। यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर tata neu कार्ड के बारे में जो इनके टाइप हैं H D F C, R B L bank और एस बी आई बैंक। देखिए जो कार्ड मिलेगा वो आपको डिपेंड पे मिलेगा। यहाँ पर ज़्यादातर जो लिमिट मिल रही है वो पाँच हज़ार रुपये तक की मिलती है, मैक्सिमम दस लाख रुपए और मिनिमम पाँच लाख रुपए तक का यहाँ पर क्रेडिट लाइन मतलब क्रेडिट लिमिट मिलेगी। देखिए ज्वाइनिंग फीस की अगर मैं बात करूँ तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन यहाँ पर ज्वाइनिंग फीस फ्री है। लाइफ टाइम आपको ये फ्री कार्ड मिलने वाला है। आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आप वीज़ा कार्ड मंगा सकते हो या फिर आप रूपे कार्ड मंगा सकते हो। अब यहाँ पे हम करने वाले हैं अप्लाई आप लोगों के सामने। अगर आप लोग भी अप्लाई करना चाहते हो credit card without income proof तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोडिंग कर लीजिए, tata neu shop travel पे। इस एप्लीकेशन का मैंने लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आ, यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है, लॉगिन कर लेना है अपने मोबाइल नंबर से, वही मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है जिस नंबर से आप अप्लाई करना चाहते हो। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको फाइनेंस का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा क्रेडिट कार्ड जो मैं अप्लाई करने वाला हूँ अभी नियो कार्ड के बारे में, एंड एक मिलेगा आपको पर्सनल लोन टाटा कैपिटल की तरफ से, इंस्टेंट अप्रूवल है और सेम डे में बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाता है। मुझे लोन नहीं चाहिए, मैं पर्सनल लोन की तरफ नहीं जाने वाला क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत लोन चल रहे हैं, तो मैं इसे इग्नोर करूंगा। इवन यहाँ पर नियो कार्ड पे हम क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे साफ-साफ मेंशन है कि भाई यहाँ पे जो कार्ड मिलेगा वो मिलेगा H D F C bank की तरफ से। और यहाँ पर कुछ इनके फाइव परसेंट का पार्टनर टाटा ब्रांड, अगर आप टाटा ब्रांड पे, अ, ये शॉपिंग करते हो तो पाँच परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा। एवरीथिंग ऑल अलग स्पेंड करते हो अलग वेबसाइट पे तो वन पॉइंट फाइव परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन बट मैं इसके बारे में आपको डिटेल ज़्यादा नहीं दूंगा क्योंकि आप लोग जानते ही हो क्रेडिट कार्ड के बारे में। चेक माई एलिजिबिलिटी पे हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे देना है अपना पैन नंबर। ओके, तो ऑल राइट, हम यहाँ पे पैन नंबर फिल कर देते हैं। तो हमने पैन नंबर तो फिल कर दिया है। अब हमारे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी के लिए हम वेट कर रहे हैं। ओके, ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कंपनी का नाम कुछ भी, वैसे income proof शो नहीं करनी है तो फिर भी कुछ भी डाल देता हूँ, मैनेजर मैनेजर ही कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट कर देंगे। तो यहाँ पर हमें पूछा जा रहा है कि भाई आप अपना रेसिडेंस एड्रेस फिल करिए। यहाँ पर साफ-साफ मेंशन है और इन्होंने कहा है कि अगर आपके आधार कार्ड पे सेम एड्रेस है तो आपको येस कर देना है। तो यहाँ पर मैं येस कर देता हूँ और यहाँ पे आधार कार्ड पे जो भी मेरा एड्रेस है वो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ।
ओके, तो यहाँ पर एक टाइमर चल रहा है, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे 85 सेकंड का और देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्रेडिट लाइन मतलब मिलता है या फिर नहीं। देखो मिलने को चांसेस तो ज़्यादा हैं, लेकिन देखते हैं क्योंकि भाई देखो ये थर्ड पार्टी से हम अप्लाई करें, इनडायरेक्टली बैंक से नहीं कर रहे हैं। कि अगर हम डायरेक्टली बैंक से करते हैं तो हमारा जल्दी अप्रूवल होता है, लेकिन अभी यहाँ पे थर्ड पार्टी से कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि हमें अप्रूवल मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। देखिए सिक्सटी टू, सिक्सटी वन, यहाँ पे कुछ टाइमर चल रहा है। तो यहाँ पर फाइनली जो है मेरा रिजेक्ट कर दिया, you are sorry your application reject. देखिए कंपलसरी नहीं है, अगर आपका सिबिल 800 या 700 है तब भी ये रिजेक्ट कर सकते हैं भाई। इनके, इनका कुछ अलग टर्म कंडीशन होता है, बट आप अप्लाई करके चेक कर सकते हो। कंपलसरी नहीं है कि आपको अगर आपका सिबिल 800 प्लस है तब भी आपको मिलेगा, नहीं भाई, ये थर्ड पार्टी से हम अप्लाई कर रहे हैं तो रिजेक्ट होने के भी चांसेस होते हैं। तो डोंट वरी, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग, अ, किसी और नंबर से ट्राई कर लीजिएगा, इवन, अ, अपने फैमिली रिलेटिव में कर लीजिएगा, अ, मदर सिस्टर ब्रदर किसी का भी आप यूज़ कर सकते हो, बट एक बार चेक कर लेना कि आपको लिमिट मिली है या फिर नहीं मिली है। मुझे तो यहाँ नहीं मिली है, तो इसलिए जो है मैं इसे स्किप कर रहा हूँ।